अविनाश जाता ब्रोकर्स मान रहे हैं कि बैंकिंग और आटो ये दो ऐसे सेग्मेंट हैं जो कि यहां से तेजी को लीड कर सकते हैं अब मैं दो स्टॉक्स पर आपकी राय लेना चाहूंगी बैंकिंग से एक बैंकिंग से और दूसरा ओटो से ओटो स्पेस से एसकॉर्ट्स जो कि लाइफ टेम हाइस पर ट्रेड कर रहा है प्रोकर्स तो बैट कर रहे हैं 600 तक के लेवल स्पेस स्टॉक में और अगर का वॉल्यम ग्रोथ एसकॉर्ट्स ने अभी हाली के मंत में दिखाया है 30% वॉल्यम ग्रोथ दिखाया और हमको लग रहा है कि आने वाले क्वार्टर में भी होपफुली अगर मनसून अच्छा होता है तो ट्रैक्टर के सेल्स में काफी अच्छी बड़त होगी और यहां से भी अच्छी बड़त पॉसिबल है हमको लग रहा है कि 565 75 का टागेट एसकॉर्ट्स में डेफिनिटली पॉसिबल लग रहा है क्योंकि नॉट ओनली अर्निंग्स पर वॉल्यम ग्रोथ भी काफी स्ट्रॉंग है और रही बात प्रावेट सेक्टर बैंक्स में तो हमने पहल राउंट हो चुका है लेकिन अगर रिस्क रिवार्ट की बात करें तो हमको लग रहा है कि कोटक बैंक में आने वाले दो तीम कौर्टर काफी शांदार रहेंगे और यह शायद एक्सिस बैंक से इनो अच्छा उट परफॉर्मेंस दिखा सकता है ठीक जिस पर दखका ध्या बैक होने वाला है बीस थारीक को आप ओयल इंडिया के लास्ट इम का हला कि पुरानी डाटा आज डिसकस करने का दिन ही नहीं है क्योंकि सब कुछ आज बदला हो दिखेगा सारे शेर्स खासकर इंडेक्स के शेर्स तो पूरी दर से बदले हो दिखेंगे लेकिन फिर भी ओ अहां जाएगा ये शेर विल इंडिये इंडिये टाइम फ्रेम से सो जो चार्ट है इस फैरली ओके शॉर्ट तम एक रेंज में अटका हुआ है 350 का resistance 320 का support gap up के साथ अगर 350 का breakout मिलके sustain होता है I sense the stock में momentum और participation काफी strong है which can take it to the level of around 370-375 on the upside अगर आप इनके इसके मंतली देखोगे you will notice that it has been on a great run since the month of March 2016. So I think on the last 12 months, 11 months it has posted a positive monthly close, थोड़े stretched है from a monthly point of view. So I sense अगर 373-375 का range आता है that is where it will face quite stiff resistance. कुछ pockets जहां पर हमने पिछले हफ़ते लगातार मुनाफवसूली देखी और आज शायद perform करते हुए नजरा है वो हो सकते हैं metals. दो वजाहें इन पर बात करने की पहला तो एक फिच की रिपोर्ट आई है steel companies पर जिसमें नोंने कहा है कि चायना के बाद भारा स्टील का दूसरा बड़ा producer country होगा जल दी और अगले 12-17 महिनों में भारा दूसरी बड़ी steel उतपादन करने वाली country होगी. और एक खबर ये भी है कि international market में जो constant protection हम metal prices में देख रहेते हैं वहाँ पर recovery दिखी है, especially शंगाई इंडेक्स पर अगर आप देखें तो zinc, aluminum, copper इन में एक recovery दिखी है, निश्टलेसरों से 2-5%, 3% ये दो दिन में बढ़े भी हैं. आज sentiments जो market में positive होंगे, ऐसे मैं विनाश किन steel stocks पर या पर metal stocks पर आपका focus रहेगा, जहां पर तेजी expected है? मुझे लग रहा है, जो global companies है, वहाँ पर एक नजर होनी चाहिए, especially अगर हम Tata Steel और typically अगर हम हिंडालकों की बात करें, हमको लग रहा है कि Tata Steel में definitely positive vibrance देखने को मिल सकता है, ये जो news flow है, वो मेरे ख्याल से ज़्यादा तर उन companies को benefit करेगी, जो properly integrated है, तो Tata Steel will be the first choice. चीक है, अविनाश एक और company पे भी आपकी recommendation चाहिए, एंटी पीसी है, actually इन्होंने केरल में जो power plant है, वहाँ से उत्पादन शुरू कर दिया, और ये solar का है, usually thermal के लिए समझा जाता है एंटी पीसी, लेकिन solar plant से इन्होंने अपना उत्पादन शुरू किया है, बीच में पकड़ने से लेके, current से लेके, सबसे रचर्चा बिजली को ही लेकर है, इस बार चुनावों के अंदर, तो एंटी पीसी, reliance power, torrent power, तीन बड़े प्लेयर हैं, जो की उत्रप्रदेश में बिजली सप्लाई का काम करते हैं, production और generation दोनों का ही, इक बार आप मिने को बताएं, एंटी पीसी आपको कितना ठीक लग रहा है, एक तो यह अपने इन और्गनिक ग्रोथ में साथ बढ़ रहा है, और दूसरा, यह जो बिजली का संकर देश में था, जिसमें चुनावों अभी एक मुद्दा बन जाते हैं, चुनावों में, वो कितने तेजी से अब सरकार इस यह definitely कही न कही incremental investment से benefit करेंगे, हमको लग रहा है कि NTPC definitely well positioned है, I think इनके पास cash flow भी काफी अच्छा है, already generating capacity काफी बड़ी है, और solar में definitely जो भी इन्होंने plant शुरू किया है, इसका impact definitely positively इनके IRR और profitability पे impact positively करेगा, बट रही बाद reliance power की तो हमको भी लग रहा है कि reliance power में भी जो capacity इन्होंने build किये, वो definitely इनको कही न कही incremental investments पे benefit करेगी, increased investments पे definitely कोई नो कोई अगर incentive government announce करती है, तो सारे दोनों players को definitely फायदा होना चाहिए, विनाश ये telecom space से idea पर bet करेंगे कैस हफते के लिए, क्योंकि फिर स entity में दोनों companyya equal stake partners होंगी और 21 billion euro में ये पूरी deal हो सकती है, already इस merger की खबर की वजा से एक अच्छा bounce हमने देखा है idea में 100 के उपर, अभी भी ए ट्रेड कर रहा है, रडार पर रखेंगे के stock को? दिपाली मुझे लग रहा है कि stake में अगर दोनों equal partners है, तो definitely positive है, क्योंकि Vodafone के comparison में idea एक चोटा player है, और अगर ऐसा deal होता है, तो definitely जो institutional holders है, उनके definitely एक positive surprise है, क्योंकि I think काफी अटकले लगी थी कि शायद Vodafone को शायद ज्यादा share मिले और idea को कम मिले, लेकिन अगर ऐसा deal होती है, तो definitely share में एक अच्छा उच्छाल देखने को मिले और ये deal fructify होने के बाद एक अच्छा upside देखने को मिलेगा, मेरे ख्याल से जब तक deal की पूरी details मिलती नहीं है, मेरे ख्याल से stock में एक थोड़ा सा range bond activity देखने को मिल सकते हैं